आपका स्वागत है मेरे channel taste with vij में। Aaj Hum bana rahe hain smokey bharwa bengan. तो आइए बनाते हैं smokey bharwa bengan. अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे आगे हम नई नई रेसिपीज़ के साथ मिलते रहें। सबसे पहले मैंने बैंगन को धो के साफ़ किया है और इसको इस तरह से काट लिया है। बैंगन की सब्ज़ी को और स्पाइसी बनाने के लिए मैं यहाँ ले रही हूँ दो हरी मिर्च, जिसे भी मैंने काट लिया है और बीज साफ़ कर लिए हैं। अब करते हैं मसाले की तैयारी, जिसके लिए लिया है नमक, लाल मिर्च और धनिया। यहाँ हम धनिया पाउडर थोड़ा ज़्यादा लेंगे, जिससे हमारा भरने वाला मसाला है वो और भी अच्छा बनेगा। अब इसमें मैं डाल रही हूँ खटोरी। अगर आपके पास ये नहीं है तो आप अमचूर पाउडर भी डाल सकते हैं। अब मसाले को हम अच्छे से मिला लेंगे। एक बार आप ये टेस्ट करके भी देख सकते हैं कि इसमें नमक मिर्च सब सही है या नहीं, फिर अपने स्वाद अनुसार डालिएगा। अब हम एक एक करके सारे बैंगन को भर लेंगे। मैंने बैंगन को उनके आकार के हिसाब से कट लगाया है, जिससे अगर इसमें कोई कीड़ा या कुछ भी हो तो हमें साफ़ पता चल जाए। साथ ही मैं भर रही हूँ मिर्च भी। मिर्च भी मैं इसी मसाले से भर रही हूँ। इस तरह से एक एक करके हम सारे बैंगन और मिर्च को भर लेंगे। और इसी के साथ लीजिए, हमारे बैंगन और मिर्च तैयार हैं अपने मसालों के साथ में। अब इन्हें हम बनाते हैं स्मोकी। ये जो जाली मैं यूज़ कर रही हूँ वो तो मेरे माइक्रोवेव के सेट की है। आप रोटी सेकने वाले या पापड़ सेकने वाले किसी भी तरह की जाली का यूज़ कर सकते हैं। अब इस तरह से एक एक करके हम हमारे सारे बैंगन को रख देंगे, जिससे ये अच्छे से सिक जाए और उनमें एक स्मोकी फ्लेवर आ जाए। जब तक ये स्मोकी बनते हैं, करते हैं हम हमारे मसाले की तैयारी। तेल गर्म होने पे मैं इसमें डाल रही हूँ जीरा। जीरा जब अच्छे से तड़कने लगे तब मैं इसमें डाल रही हूँ प्याज। ये प्याज मैंने चॉपर से काट के बारीक बारीक चॉप किए हैं। अब इन्हें हम अच्छे से सेक लेंगे, जिससे कि सारा मॉइस्चर है वो प्याज का ख़त्म हो जाए। प्याज अच्छे से भुन जाएंगे तब इसमें हम डालते हैं टमाटर। ये टमाटर भी मैंने चॉपर से ही बारीक चॉप किए हैं। टमाटर और प्याज को हम अच्छे से सेक लेंगे। यहाँ पे गैस की फ्लेम को मैंने थोड़ा तेज़ किया हुआ है, जिससे हमारा मसाला अच्छे से भुन जाए। अब मैं इसमें डाल रही हूँ हल्दी, नमक और लाल मिर्च। अब इन तीनों मसालों को हम प्याज और टमाटर के साथ अच्छे से भून लेंगे। लहसुन और अदरक को मैंने यहाँ थोड़ा दरदरा करके ही डाला है। अब हम डालते हैं इसमें कसूरी मेथी और साथ में ही हम डालेंगे इसमें धनिया पाउडर। धनिया पाउडर मैंने यहाँ एक से सवा चम्मच के बीच डाला है। मैं इसमें डाल रही हूँ खटोरी पाउडर, या आप अमचूर भी डाल सकते हैं। अब हम लो फ्लेम पे मसाले को अच्छे से भून लेंगे। जब मसाला हमारा अच्छे से भुन जाएगा तब इसमें हम डालते हैं थोड़ा सा पानी। पानी डालने के बाद में हम मसाले को हिलाते हुए ही पकाएंगे, जिससे ये कढ़ाई में चिपके ना। जब तक हमारा मसाला बनके तैयार होता है और आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए। हम डालते हैं हमारे भुने हुए बैंगन। बैंगन को हमें तब तक भुनना है जब तक ये इतने सॉफ्ट ना हो जाए। देखिए कितने सॉफ्ट हो गए हैं हमारे बैंगन और सब्ज़ी भी झटपट बनके तैयार हो जाएगी। मसालों में हम डालते हैं बैंगन और मिर्च। अब हम हल्के हल्के हाथों से बैंगन और मसाले को आपस में मिला लेंगे। ध्यान रहे यहाँ बैंगन बहुत ही नाजुक है तो हमें इन्हें हल्के हाथों से ही मिलाना है।
जब बैंगन और मसाले मिल जाएं तब इसमें हम डालते हैं थोड़ा सा गरम मसाला, या आप अपनी इच्छा अनुसार कितना भी डाल सकते हैं। और साथ में ही हम डालते हैं हरा धनिया की पत्तियाँ। इस सब्ज़ी की खुशबू से ही सारे घर वाले किचन तक अपने आप ही दौड़े आएंगे। तो एक बार आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा ये हमारी स्मोकी bharwa bengan। प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।